समाजवादी पार्टी सांसद आजम खान के घर पर पुलिस ने 3 नोटिस लगा दिए हैं। उनकी पत्नी और बेटों के नाम ये नोटिस लगाया गया है।
बाकायदा ये नोटिस चस्पा की गई है, धारा 160 के अंतर्गत ये नोटिस दी गई है।
यूपी के हापुड़ में बीजेपी नेता की गोली मारकर हत्या कर दी गई। ये एक्सक्लूसिव तस्वीरें इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं।
अभी पुलिस इस मामले की जांच कर रही।
Madhya Pradesh से खबर, जहां ujjain में पानी के तेज बहाव में एक बाइक सवार लड़का बह गया। बताया गया है कि बाइक पर 3 लड़के सवार थे, जिन लोगों ने पुल पार करने से मना किया, लेकिन वो नहीं माने और पुल पार करने की कोशिश करने लगे। पुल पर नदी का बहाव इतना तेज था कि तीनों का बैलेंस बिगड़ गया और बाइक समेत एक युवक पानी में बह गया, जिसके बाद दोनों साथी पानी के आगे बेबस नजर आए। तो ujjain की तस्वीरें, जहां पानी के तेज बहाव में एक बाइक सवार लड़का बह गया। बताया गया है कि बाइक पर 3 लड़के सवार थे, जिन्हें लोगों ने पुल पार करने से मना किया, लेकिन ये नहीं माने और पुल पार करने की कोशिश में लग गए। पुल पर नदी का पानी इतनी तेज गति से बह रहा था कि बैलेंस बिगड़ना तय था और तीनों का बैलेंस बिगड़ा और बाइक समेत एक युवक पानी में बह गया। उसके दोनों साथी पानी के आगे बाद में बेबस नजर आए, अपने दोस्त को बचाने के लिए भी। Madhya Pradesh के ujjain में भारी बारिश के बाद एक बार फिर शिप्रा नदी पर मौजूद रामघाट पर दूर तक पानी ही पानी नजर आ रहा है। नदी में पानी बढ़ने पर घाट की हालात बहुत खराब हो गए हैं। कई छोटे बड़े मंदिर पानी में डूब गए हैं। पिछले 24 घंटे से लगातार बारिश हो रही है। शिप्रा नदी पर मौजूद छोटा पुल भी पूरा डूब चुका है। Madhya Pradesh में भारी बारिश को देखते हुए प्रशासनिक अमला भी अलर्ट पर है। तो Madhya Pradesh के ujjain की तस्वीरें आप देख रहे हैं, जहां पर लबालब पानी ही पानी नजर आ रहा है। कई छोटे बड़े मंदिर ऐसे हैं जो इस पानी के आगे बेबस हैं, पूरी तरह से डूब चुके हैं मंदिर। पिछले 24 घंटे से लगातार यहां पर बारिश हो रही है। शिप्रा नदी पर मौजूद जो छोटा पुल है वो भी डूब चुका है। Madhya Pradesh में भारी बारिश को देखते हुए प्रशासन ने अलर्ट किया हुआ है। लोगों को जरूरत हो तभी बाहर घर से निकलने के बारे में कहा गया है। लेकिन देखिए, जहां तक नजर जाएगी सिर्फ और सिर्फ पानी ही पानी नजर आएगा। ये ujjain की तस्वीरें हैं।
Madhya Pradesh की नर्मदा नदी पर बने बातवा, बारगी और बारना डैम से लगातार पानी छोड़े जाने से होशंगाबाद में निचले इलाकों में पानी भर गया है, जिसके बाद बाढ़ का खतरा मंडराने लगा है। प्रशासन ने निचले इलाकों में अलर्ट जारी किया है और लोगों को सुरक्षित जगहों पर जाने की सलाह दी है। तो Madhya Pradesh में नर्मदा नदी पर बने बातवा, बरगी और बारना डैम में लगातार पानी छोड़े जाने से होशंगाबाद में निचले इलाके जो हैं वहां पर पानी भर गया है, जिसके बाद बाढ़ के हालात पैदा हो रहे हैं। प्रशासन ने निचले इलाकों में अलर्ट तो जारी किया है, लेकिन लोगों को सुरक्षित जगह पर जाने की साथ ही सलाह भी दी है। लोग बाढ़ के हालात से पहले जो डैम के पास पानी छोड़ा गया है उसे देखने के लिए वहां पहुंचे हैं, लेकिन किस तरह से हम लगातार पिछले दिनों देख रहे हैं कि पानी के साथ रोमांचित होने की कई खतरनाक तस्वीरें भी सामने आई है। ऐसे में प्रशासन लगातार लोगों को अलर्ट कर रहा है। Madhya Pradesh के मंडला में लगातार भारी बारिश की वजह से बाढ़ जैसे हालात हैं। नदी का पानी शहर के निचले इलाकों में भर गया है। पानी एक मंदिर की छत तक पहुंच गया, जबकि उसके बगल में बनी एक इमारत को पूरी तरह पानी में डुबा दिया गया है। वहां हर तरफ सिर्फ और सिर्फ सैलाब नजर आ रहा है। मकानों के सामने भी सैलाब का पानी बहता नजर आया। कई फीट पानी भरने की वजह से लोग मकान में ही फंस कर रह गए हैं। तो मंडला की ये तस्वीरें देखिए कैसे उफनता हुआ पानी नजर आ रहा है। बारिश के बाद हालात बहुत खराब हैं। नदी का पानी शहर के जो निचले इलाके हैं वहां पर भर गया है। पानी आलम यह हो गया है कि मंदिर की छत तक जा पहुंचा है, जबकि उसके बगल में बनी एक इमारत भी पूरी तरह से पानी में डूबी हुई है। हर तरफ सिर्फ और सिर्फ सैलाब ही नजर आ रहा है। मकानों के सामने भी सैलाब का पानी बहता नजर आ रहा है। कई फीट पानी भरने की वजह से लोग अपने घरों में कैद हो गए हैं, लेकिन इस लम्हे को देखने के लिए कई लोग घर से बाहर भी निकले हैं।
हमारे जो नर्मदा जी के पूरे कैचमेंट का जो इलाका है, डिंडोरी, बालाघाट, जहाँ बंजर से, बुड़नेर से और नर्मदा जी से पानी आता है, हालोन से आता है, वहाँ काफ़ी पानी गिरा है। तो अभी पानी का लेवल जो है आज लगभग 2 फुट खतरे के निशान से ऊपर है। और जो निचली बस्तियों में कई जगह पानी भरा है तो हमने वहाँ के लोगों को।